पंख और उड़ान श्रृंखला में आज के कवि हैं चंद्रकांत देवताले और उनकी कविता स्त्री के साथ। 1936 ईस्वी में जिला बैतूल, मध्य प्रदेश के जौलखेड़ा गाँव में जन्मे चंद्रकांत देवताले ने एमए पीएचडी तक की शिक्षा पाई है। एक दर्जन से ऊपर उनके कविता संग्रह प्रकाशित हैं। कविताओं के अनुवाद अनेक भारतीय और विदेशी भाषाओं में हो चुके हैं। देवताले एक उत्कृष्ट, गणमान्य और प्रतिनिधि कवि के रूप में विशाल हिंदीतर क्षेत्रों में प्रसिद्ध हैं। मराठी से उनका संबंध मातृभाषा सरीखा है। अनेक सम्मान, पुरस्कार और अलंकरणों से विभूषित देवताले अनेक देशों में हिंदी कवि के रूप में प्रतिनिधित्व कर चुके हैं। स्त्री, दाम्पत्य और प्रेम के विषय में देवताले ने अनेक अविस्मरणीय कविताएँ लिखी हैं। प्रस्तुत कविता में स्त्री की अनिवार्यता को वे अपनी मनुष्यता, वैयक्तिकता और सामाजिकता में उत्कट रूप से अनुभव करते कराते हैं। स्त्री रहित जीवन और उसकी दिव्यता अपने आश्वासनों के बावजूद न केवल अकल्पनीय, अपितु मिथ्या है। कविता में इस मार्मिक सच की अनुभूति इस ढब से संप्रेषित है कि स्त्री की महिमा अपनी सहज प्रभा और चमक में अनायास उद्भासित हो उठती है। स्त्री के साथ। मैं आकाश में इतने ऊपर कभी नहीं उड़ा कि स्त्री दिखाई ही न दे। इसलिए मैं उन लोगों के बारे में कुछ नहीं जानता कि वे किस तरह सोचते हैं जो ईश्वर के साथ रहते हैं। वैसे मेरी आत्मा आकाश में बहुत ऊँचे तक उड़ी है, पर डोर हमेशा की स्त्री के हाथ में रही और सब जानते हैं कि औरत ज़्यादा ढील नहीं देती। प्रेम करती हुई औरत के बाद भी अगर कोई दुनिया है तो उस वक्त वह मेरी नहीं है। उस इलाके में मैं सांस तक नहीं ले सकता जिसमें औरत की गंध वर्जित है। सचमुच मैं भाग जाता चंद्रमा से, फूल और कविता से। नहीं सोचता कभी कोई भी बात जुल्म और ज्यादती के बारे में, अगर नहीं होती प्रेम करने वाली औरतें इस पृथ्वी पर। स्त्री के साथ और उसके भीतर रहकर ही मैंने अपने को पहचाना है। उस अपने को जो हड्डियों और मांस के परे रहता है और फिर भी शाकाहारी नहीं है।
और जब वह मेरे लिए अंधड़ की तरह बिफरती है, तभी मुझे यकीन आता है कि मेरे भीतर जलती लौ बुझ नहीं सकती, क्योंकि औरत आग पर सिर्फ़ रोटियाँ ही नहीं सेकती है, खुद आग की हिरनी की तरह चौकड़ी भी भरती है। औरत का आग से रिश्ता बेबात नहीं होता। मैं जहर में डूब कर आऊँ या पराजय में धंस कर, औरत की आँखें मुझे कांच के गिलास की तरह धोकर पारदर्शी बना देती हैं और उसका गुनगुना स्पर्श खाली गिलास को नशे वाली चीज़ से भर देता है। उसकी बगल में लेटकर ही मैं भाप और फूलों के बारे में सोच पाता हूँ और मुझे लगता है कि मृत्यु मेरा कुछ नहीं बिगाड़ सकती। पारस पत्थर और कल्प वृक्ष के बारे में मैं नहीं जानता। मेरी आत्मा झाग के थपेड़ों में नहा रही है। मुझे औरत की अंगुलियों के बारे में पता है। ये अंगुलियाँ समुद्र की लहरों से निकलकर आती हैं और एक थके मादे पस्त आदमी को हरे भरे गाते दरख्त में बदल देती हैं। जिसे तुम त्वचा कहते हो, वह नदी का वसंत है। चांदनी में बहता हुआ इच्छाओं का झरना। उसे समय को परे धकेलकर जगह को गहराइयों में ले जाना खूब आता है। फिर भी सिर्फ़ एक औरत को समझने के लिए हज़ार साल की ज़िंदगी चाहिए मुझको, क्योंकि औरत सिर्फ़ भाप या वसंत ही नहीं है, एक सिम्फनी भी है समूचे ब्रह्मांड की, जिसका दूध दूब पर दौड़ते हुए बच्चों ने खरगोश की तरह कुलाचे भरता है, और एक कंदरा भी है किसी अज्ञात इलाके में जिसमें उसकी शोकमग्न परछाई दर्पण पर छाई गर्द को रगड़ती रहती है।